Hello and welcome back my dear student. अगली वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं आज हाजिर हूँ the artist की summary के साथ। इससे पहले मैंने सारे चैप्टर का, चाहे वो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर हो, भारत इज माई होम हो, पिंच ऑफ स्नफ हो, आई हैव ए ड्रीम हो, या फिर ideas that have helped mankind हो, इन सारे चैप्टर की summary अपलोड कर दिया है। यदि आपने नहीं देखा है तो इन सारे चैप्टर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। और अभी the artist का summary करवाने वाला हूं जिसे Shiga Naoya ने लिखा है। और अभी the artist का summary करवाने वाला हूं जिसे Shiga Naoya ने लिखा है। और इस summary को मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में समझाया है, बताया है। लेकिन अगर आप अभी तक हमारे चैनल के लिए नए हैं और आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और यकीन मानिए, आप इस वीडियो को देखने के बाद लास्ट में बहुत अच्छे तरीके से summary लिखने के लायक हो जाएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं बताता हूं कि summary को लिखते कैसे हैं। To write a summary, give an awesome start. आपको क्या करना है, एक सबसे पहले एक बढ़िया सा शुरुआत देना है। शुरुआत कैसे देंगे आप, तो क्या करना है, mention the chapter and writer name. आपको चैप्टर और राइटर का नाम लिखना है शुरू में। जैसे यह चैप्टर the artist है तो चैप्टर का नाम the artist और राइटर का नाम Shiga Naoya ये मेंशन करना होगा। फिर टाइप ऑफ the prose, तो the artist क्या है, तो the artist एक short story है, तो आपको यह मेंशन करना पड़ेगा। And lastly the theme of the chapter, फिर उसके बाद इस चैप्टर का क्या थीम है, क्या विषय वस्तु है, और लास्ट में चैप्टर का थीम लिखना है जो मैं आगे बताऊंगा। चैप्टर का थीम भी बताना पड़ेगा कि जो आपके राइटर हैं Shiga Naoya, उन्होंने इस चैप्टर में कौन सी बात कही है। तो यह आपका पहला स्टेप हो जाएगा। इतने सारे चीज़ को आपको स्टेप वन में लिखना है। इसके बाद दूसरा स्टेप होता है स्टेप टू। दूसरे स्टेप में आपको दो पैराग्राफ लिखना होगा, पैराग्राफ टू और पैराग्राफ थ्री। दूसरे स्टेप में लिखना है जिसे हम बॉडी भी कहते हैं, बी ओ डी वाई, यही आपका बॉडी होगा। इस चैप्टर की इम्पोर्टेंट बात बीच में आएगा, मतलब पैराग्राफ टू में आएगा। और लास्ट में जो तीसरा स्टेप है उसमें summary को कंक्लूड करना होगा।
आप कंक्लूड कैसे करेंगे? कंक्लूड करने का मतलब एक जगह समापन करना है, आपको एक बढ़िया सी एंडिंग देना है, अंत देना है। अब हम कैसे एक अच्छा सा एंड देंगे, इसमें भी एक ही पैराग्राफ रहेगा। जो पैराग्राफ थ्री है उसमें एक ही पैराग्राफ रहेगा। लास्ट के पैराग्राफ में क्या करना है, just mention how was the writer work. आपको यह बताना है कि राइटर का काम कैसा था और उसके बाद Shiga Naoya ने यहाँ पर कैसा लिखा है, साथ में यही बताना पड़ेगा। फिर message of the chapter, chapter से आपको कौन सा संदेश मिला या कोई मैसेज मिलता है इस चैप्टर को पढ़ने के बाद, आपको ये लिखना होगा स्टेप थ्री में। अब चलिए हम चलते हैं summary की तरफ, लेकिन summary स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, राइटर के बारे में और चैप्टर के बारे में, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये अक्सर यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में चले आते हैं ऑब्जेक्टिव में, तो एक बार इसे भी देख लें। तो चलिए चलते हैं। The artist, यह एक क्या है, एक लघु कहानी है जिसे Shiga Naoya ने लिखा है। Shiga Naoya का जन्म कब हुआ था? बीस फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को हुआ था। कहाँ? जापान में हुआ था। और इनका डेथ कब हुआ था, मृत्यु कब हुआ था? इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को हुआ था। कहाँ हुआ था इनका डेथ? जापान में ही हुआ था। और इनका डेथ किस वजह से हुआ था? निमोनिया की वजह से हुआ था। यह एक तरह का डिजीज है, इसी के कारण से हुआ था। ये इनका जन्म जापान में ही हुआ और इनका निधन भी कहाँ हुआ? जापान में ही हुआ। ये दोनों याद कर लेना, इनका जन्म और इनका निधन कब हुआ था। फिर Shiga Naoya was a Japanese novelist. Shiga Naoya एक जापानी उपन्यासकार हैं एंड short story writer. वह एक क्या है, लघु कहानी लेखक हैं। कब का? ट्वेंटिथ सेंचुरी, बीसवीं शताब्दी के वह एक क्या है, एक उपन्यासकार और short story writer हैं। He was awarded, उनको कुछ अवार्ड मिला था। क्या मिला था? The order of culture मिला था। किनके द्वारा मिला था? जापानीज गवर्नमेंट के द्वारा मिला था। और कब मिला था? उन्नीस सौ उनचास में मिला था, नाइनटीन फोर्टी नाइन में मिला था। और उनका मेजर वर्क क्या था? A dark night passing, the paper door and other stories. ये इनका क्या था? कुछ मेजर वर्क था। आपको एग्जाम में ये पूछ देगा और राइटर का कुछ नाम दे, दे देगा, तीन चार आपको चूज करना होगा कि ये कौन सा लिखे हैं। Shiga Naoya भी रहेगा तो उनमें क्या करना कर देना है, टिक मार देना है। तो ये भी याद कर लीजिए, a dark night passing, the paper door and और अदर स्टोरीज। अब देखते हैं इस चैप्टर का थीम, विषय वस्तु ऑफ the chapter means इस चैप्टर का विषय वस्तु। इसका मतलब हुआ इसमें कौन सा बात कहा है Shiga Naoya ने।
The artist is a short story from a Japanese writer Shiga Naoya. यह जो चैप्टर है the artist, यह एक लघु कहानी है जिसे जापानीज राइटर सीगा नोया के द्वारा लिखा गया है। Where he draws our attraction on a very crucial issue, जहां हमारे अट्रैक्शन को खींचते हैं। कौन? सीगा नोया खींचते हैं ए वेरी क्रूशियल इशू, एक महत्वपूर्ण मुद्दे की ओर। वह महत्वपूर्ण मुद्दे क्या है? To recognise the talent of our youngsters, जो हमारे नवयुवक हैं या नौजवान हैं उनके टैलेंट को क्या करना, पहचानना। इस जो कला हमारे नौजवानों और नवयुवक के पास है उनके टैलेंट को क्या करना है, पहचानना है। To recognise the talent of our youngsters and instead of provoking, और उन्हें प्रोवोकिंग मतलब क्या हुआ, उकसाना। किसी को नहीं होता है उकसाना, उसके लिए भड़काना, तो वो नहीं कर करना है। उनके जगह क्या करना है, वी शुड मोटिवेट देम, उन्हें क्या करना है, मोटिवेट देना है, मोटिवेट करना है, हौसला बढ़ाना है। हुआ यही था इस चैप्टर का थीम कि हमारे नौजवानों के टैलेंट को पहचानना है, उन्हें उकसाने की जगह क्या करना है, मोटिवेट करना है, उनका हौसला बढ़ाना है। अब हम चलते हैं हमारे summary की तरफ। Now we will see the summary of this chapter the artist. Let's see paragraph 1। The artist is a short story written by Shiga Naoya. The artist एक क्या है, एक लघु कहानी है जिसे सीगा नोया के द्वारा लिखा गया है। यहीं पे आपको बताना है कि यह एक क्या है, एक short story है, मतलब एक लघु कहानी है जिसे सीगा नोया के द्वारा लिखा गया है। आपको एग्ज़ाम में इंग्लिश में ही लिखना होता है, हम तो साथ साथ आपको हिंदी में भी बता रहे हैं यह ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। इन दिस स्टोरी, इस कहानी में ही हैज़ फोकस्ड, उन्होंने इस कहानी में क्या किया है, फोकस किया है, मीन्स ध्यान केंद्रित करवाया है। That how does the talent of a child, कैसे एक, कैसे बच्चे के टैलेंट को क्या किया जाता है, स्पॉइल कर दिया जाता है। In the absence of its recognition, मतलब इस कहानी में उन्होंने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया है कि कैसे एक बच्चे की प्रतिभा मतलब कला की कदर ना होने पर वह नष्ट हो जाती है। यदि किसी बच्चे की टैलेंट पे ध्यान ना दिया जाए किसी के द्वारा तो वह कला क्या होता है, धीरे धीरे नष्ट हो जाता है। यही बताया गया है पैराग्राफ 1 में। अब पैराग्राफ 2 देखते हैं। Seibei is a 12 year old Japanese boy who lives in a harbour town. Seibei एक 12 साल का जापानी लड़का होता है। कहाँ का होता है, जा, जापानीज बॉय होता है, जापानी लड़का है जो एक बंदरगाह वाले शहर में रह, रहता है। हार्बर टाउन इस बंदरगाह वाले शहर में रहता है जहाँ पे बोट ये सब आकर शिप आकर रुकता है।
He reads in a primary school, वह एक प्राइमरी स्कूल में पढ़ता है। He is fond of collecting gourds, उसे कद्दू इकट्ठा करने का शौक होता है। उसका मेन रुचि क्या था? कद्दू को इकट्ठा करना। He is fond to of collecting gourds. He experiences new techniques on his collected gourds every day. वह हर रोज़ अपने द्वारा इकट्ठा किए हुए कद्दू पर नई तकनीकों का प्रयोग करता था। Sebei क्या करता था? डेली कुछ कद्दू लेता था और उस पर न्यू न्यू टेक्निक्स अप्लाई करता था, नया नया तरीका उस पर अप्लाई करता था एवरी डे। पैराग्राफ थ्री देखते हैं। वन डे, एक दिन, he buys a special gourd in ten sen. एक दिन वह दस सेन में एक विशेष कद्दू खरीदता है। कितना सेन में? दस सेन में। वह एक स्पेशल कद्दू खरीदता है। एंड सिंस then, और तब he is so closely connected to it, और वो जो कद्दू खरीदता है दस सेन में, वह उससे बहुत ज़्यादा लगाव हो जाता है उस कद्दू से। To it that even he takes to it to the school, और वह क्या करता है, उसे इतना लगाव हो जाता है कि वह उसे स्कूल भी ले जाता है। बट वन डे, लेकिन एक दिन, he is caught by ethics teacher, लेकिन एक दिन वह नैतिक शिक्षक के द्वारा क्या क्या होता है, पकड़ा जाता है। While polishing them the gourd in the class, जब वो क्लास में क्या कर रहा होता है, पॉलिश कर रहा होता है, तब वह एक एथिक्स टीचर के द्वारा पकड़ा जाता है। He is scolded and वह क्या करते हैं, उसे डांटते हैं और क्या करते हैं, the gourd is given to the potter, और बस वह कद्दू को छीन कर क्या करते हैं, एक पॉटर को दे देते हैं, जो गेट के पास दरबान रहता है उसे दे देते हैं। तो क्या हुआ पैराग्राफ थ्री में, वह एक स्पेशल कद्दू खरीदता है दस सेन में और वह उसे इतना लगाव हो जाता है कि वह उसे स्कूल भी ले जाता है। लेकिन एक दिन वह एक इथिक्स टीचर के द्वारा पकड़ा जाता है, तो क्या पॉलिशिंग करते टाइम तो उसे उसे डांटते हैं और छीन लेते हैं उस कद्दू को और वो एक पॉटर को दे दे देते हैं। अब हम देखते हैं paragraph four. The moral teacher complains about him to his family. जो नैतिक शिक्षक होते हैं क्या करते हैं, उस घटना के बारे में उसके परिवार से शिकायत करते हैं, उसे शिकायत कर देते हैं मोरल टीचर उसके फैमिली से। एंड एज ए रिजल्ट, और परिणाम स्वरूप फिर क्या होता है, his father beats him, उसके पिता Sebei को क्या करते हैं, पीटते हैं। And smashed all his gourds of and smashed all the his collection of gourds, उसके कद्दू को क्या करते हैं, पूरी तरह क्या करते हैं, तोड़ देते हैं, नष्ट कर देते हैं, उसके कद्दू के संग्रह को नष्ट कर देते हैं। But he does not say even a single word, और लेकिन वह एक भी शब्द नहीं कहता है। कैसे कोई बेटा अपने पिता को कुछ बोल सकता है, इसलिए वो कुछ नहीं बोलता है। एट द अदर हैंड, दूसरी ओर क्या होता है, that special gourd is finally sold in six hundred yen. और दूसरी ओर वह विशेष कद्दू जो उसके टीचर जो उस दरबान को दिए थे वह फाइनली छः छः सौ येन में बिकता है। लिया था दस येन में, और जब पॉलिश ये सब न्यू टेक्निक्स अप्लाई करने के बाद उस कद्दू पर वो कितना बिकता है, छः सौ येन में बिकता है। एक येन में हंड्रेड सेन होता है और यहाँ पर कितना है, सिक्स हंड्रेड येन होता है। तो कितना सेन होगा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना महंगा बिका है जो। दिस वे, और इस प्रकार, and an art is wasted in absence of its recognition. ये कला की कदर ना होने पर वह नष्ट हो जाती है। यदि टीचर उसे करने की आज़ादी देते हैं तो उसके कला को नष्ट ना हो पाता। और उसे टीचर क्या किए, उसे कद्दू को लेकर उसे उसे दूर कर दिए, तो उसका कदर न होने के बाद उनका जो कला है बच्चे का वह क्या हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। नाउ अब देखते हैं पैराग्राफ, हम देखते हैं पैराग्राफ फाइव। पैराग्राफ फाइव में क्या करना होता है, इस चैप्टर का एंड करना होता है। कैसे हम इस चैप्टर का एंड करते हैं वो देखेंगे। फाइनली करके लिखते हैं अंत में, it's an awesome presentation of Shiga Naoya where he beautifully shown that how is a talent wasted by the family and a strict mentor. अंत में यह क्या है, एक Shiga Naoya के द्वारा लिखा गया एक शानदार प्रस्तुति है, एक शानदार लघु कहानी है, जहां उन्होंने बड़ी खूबसूरती से दिखाया है क्या, हाउ इज़ ए टैलेंट, कैसे एक बच्चे की टैलेंट को वेस्ट कर दिया जाता है उसके फैमिली और उनके स्ट्रिक्ट मेंटर, कैसे एक परिवार और उनके सख्त टीचर द्वारा एक प्रतिभा को बर्बाद कर दिया जाता है। इसमें यही हुआ ना कि उसके फैमिली और उनके टीचर ने उस बच्चे की कला को सपोर्ट नहीं किया तो वह कला क्या हो गया, धीरे धीरे नष्ट हो गया। तो यही था पैराग्राफ फाइव। तो यह summary यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब आपको क्या करना है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Okay, thanks for watching.